हेलो दोस्तों, माइसेल्फ वीरेंद्र गुर्जर, और अगर आपने हमारे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। तो पिछले वीडियो में अपन ने फर्स्ट चैप्टर के बारे में देख लिया था। इस वीडियो में अपन सेकंड चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है पुष्पितकम इंद्रियम। ठीक है, तो इसमें मतलब पुष्पित अरिष्ट बता रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं पुष्पित अरिष्ट। तो पुष्पित अरिष्ट की परिभाषा बता रहा है। तो किसको बोलते हैं पुष्पित अरिष्ट? अरिष्ट ज्ञान को ठीक ठीक समझने के लिए अरिष्ट गंध से युक्त बहुत प्रकार के पुष्पित रूपों का उपदेश किया जा रहा है। तो ये कह रहा है कि अरिष्ट ज्ञान को ठीक ठीक समझने के लिए, मतलब कि अरिष्ट सूचक लक्षण है या नहीं है, तो इस प्रकार के ज्ञान को ठीक ठीक समझने के लिए अरिष्ट गंध से युक्त बहुत प्रकार के पुष्पित रूपों का क्या किया है, उपदेश किया जा रहा है कि बहुत से पुष्पित मतलब पुष्पों में कौन कौन सी गंध आती है, कौन कौन से पुष्पों की गंध के समान अगर गंध आएगी तो वह अरिष्ट होगा, और या फिर कौन से पुष्प के समान गंध आएगी तो अरिष्ट नहीं होगा। तो इसका क्या किया जा रहा है, यहाँ पे उपदेश किया जा रहा है। मतलब ये चैप्टर के बारे में बताया यहाँ पे, ठीक है, पुष्पित की परिभाषा नहीं दे रखी, चैप्टर के बारे में बताया। अब अगला देखना, कुछ ऐसे भी फूल होते हैं जिनके बाद फल नहीं लगता। तो इसका एग्जाम्पल याद रखना है कि कौन से फूल हैं जिनके बाद फल नहीं लगता, तो चमेली। तो चमेली का जो क्या होता है, चमेली का फूल होता है, है ना। तो ऐसे याद रखना, चमेली का फूल, तो मतलब इसमें क्या होता है, ओनली फूल लगता है, फल नहीं लगता। फिर ऐसे भी फल होते हैं जो बिना फूल के लगते हैं, तो गुल्लर का फल, ठीक है, चमेली का तो फूल और गुल्लर का फल, तो इस प्रकार से याद रह जाएंगे। तो चमेली में तो केवल फूल लगते हैं और गुल्लर में केवल फल लगते हैं, इसमें फूल नहीं लगते। लेकिन ये कह रहा है कि परंतु अरिष्ट के पश्चात मृत्यु अवश्य होती है तथा ऐसी कोई मृत्यु नहीं है जिसके पूर्व अरिष्ट के लक्षण ना हो। तो लेकर कह रहा है कि कुछ पौधे हैं ना, बिना फूल के भी हो सकते हैं, फूल के साथ भी हो सकते हैं, फल के साथ भी हो सकते हैं, बिना फल के साथ भी हो सकते हैं। लेकिन कह रहा है कि अरिष्ट के लक्षण अगर दिखे तो मृत्यु अवश्य होती है, मृत्यु अवश्य होगी। और कह रहा है कि ऐसी कोई भी मृत्यु नहीं है जिसके पूर्व अरिष्ट के लक्षण ना हो। मतलब कि अगर मृत्यु हो रही है तो उसके पूर्व अरिष्ट के लक्षण जरूर दिखेंगे, और अगर अरिष्ट के लक्षण दिख रहे हैं तो उसके बाद मृत्यु अवश्य होती है। अब आगे देखते हैं, अरिष्ट सदृश को अरिष्ट समझना। ये कह रहा है कि अगर कोई वैद्य अरिष्ट सदृश को अरिष्ट समझता है, मतलब कि अरिष्ट के समान है वो अरिष्ट नहीं है, ठीक है, अरिष्ट के समान है वो अरिष्ट नहीं है, उसको अगर वो अरिष्ट समझ रहा है वैद्य, तो वो क्या होता है, प्रज्ञापराध जन्य होता है, ठीक है, तो ये बात याद रखना। फिर प्राकृत शुभ गंध, तो यहाँ पे प्राकृत शुभ गंध बता रखी कि प्राकृत कौन सी जो गंध है वो शुभ होती है, चंदन, कूट, तगर, अगर, तो इनकी गंध जो होती है वो क्या होती है, प्राकृत शुभ होती है। अब देखना अशुभ गंध, अशुभ गंध कौन सी होती है, मल, मूत्र और कुणप। कुणप गंध बोलते हैं कि गले सड़े मुर्दे होते हैं ना, उनकी गंध को बोलते हैं कुणप गंध।
तो शुभ गंध कौन सी होगी? चंदन, कूट, तगर अगर। और अशुभ गंध कौन सी होगी? मल मूत्र और कुणप गंध। तो ये दोनों गंध याद रखनी कि शुभ गंध कौन सी है और अशुभ गंध कौन सी है। फिर आगे देखते हैं, बिना कारण शुभ अशुभ गंध का उत्पन्न होना अरिष्ट सूचक है। ये कह रहा है कि जैसे कि अगर चंदन वाली गंध भी बिना कारण उत्पन्न हो रही है, कि मतलब कि अपन ने न तो नहाया चंदन से, ठीक है, मतलब चंदन का प्रयोग ही नहीं किया शरीर के ऊपर, ना चंदन मतलब पान किया या खाया या फिर शरीर पे लगाया, लेकिन फिर भी अगर चंदन की गंध उत्पन्न हो रही है तो अशुभ और अशुभ, शुभ और अशुभ, मतलब इन दोनों में से कोई भी गंध अगर बिना कारण उत्पन्न हो रही है तो वह क्या होती है? अरिष्ट की सूचक होती है। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे देखना एक वर्ष के भीतर मृत्यु का सूचक, तो ये याद रखना अपने को इंपॉर्टेंट है। तो कई बार क्या है, दो नंबर क्वेश्चन में कैसे आ जाता है, क्वेश्चन में पूछ ले जाते हैं कि एक वर्ष का अरिष्ट बताओ, ठीक है, दो वर्ष के अरिष्ट बताओ, छः मास के अरिष्ट बताओ, ठीक है, एक मास का अरिष्ट बताओ, पंद्रह दिन का अरिष्ट बताओ। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। तो अगर इस प्रकार के कोई पॉइंट आ रहे हैं किसी चैप्टर में तो उनको जो है इनको क्या करना, एक साथ लिख लेना, ठीक है, एक पेज लेना और इनको जो है जितने भी जैसे एक वर्ष के अरिष्ट, दो वर्ष के अरिष्ट, छः मास के अरिष्ट, पंद्रह दिन के अरिष्ट, तो इस प्रकार जितने भी अरिष्ट आ रहे हैं उनको एक साथ लिख लेना, क्योंकि ये जो है इंपॉर्टेंट है, इनमें से दो नंबर का एक क्वेश्चन बनता है। तो यहाँ पे देखना, एक वर्ष के भीतर मृत्यु का सूचक, मतलब एक वर्ष के अरिष्ट बता रहे हैं। जिस पुरुष से दिन रात पुष्प गंध आए वह पुष्पित कहलाता है। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे दी गई है पुष्पित की परिभाषा। तो जिस पुरुष से दिन रात, दिन रात मतलब पूरे दिन, दिन में भी रात में भी पुष्प की गंध आती रहती है, तो उसको क्या कहते हैं? पुष्पित कहते हैं। अब यहाँ पे देखना रसाधिकार, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। तो रसाधिकार, तो रस का ज्ञान, रस का ज्ञान किससे करते हैं अपन? अनुमान से करते हैं। प्रत्यक्ष उपदेश और युक्ति इनसे तो करते नहीं है। तो रस का ज्ञान किससे किया जाता है? अनुमान से किया जाता है। फिर इसमें देखना आगे, मृत्यु के समय रस विकृति के भेद। तो ये कह रहा है कि मृत्यु के समय जो है रस विकृति के दो भेद होते हैं। क्वेश्चन आ जाए कि मृत्यु के समय रस विकृति के कितने भेद होते हैं, तो रस विकृति के जो है दो भेद होते हैं। कौन कौन से? एक तो शरीर का रस अत्यंत विरस या अनिष्ट हो जाता है, या फिर शरीर का रस क्या होता है, अत्यंत मधुर हो जाता है। ठीक है, दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार की विकृति होती है रस की। क्या कौन सी? या तो शरीर का रस कैसे हो जाएगा, विरस हो जाएगा, अनिष्ट हो जाएगा, या फिर शरीर का रस कैसा हो जाएगा, अत्यंत मधुर हो जाएगा। और इन दोनों का एक जो है अपन किससे, अनुमान से जो है पता लगाते हैं। मतलब इन दोनों की रस की परीक्षा किससे, अनुमान से करते हैं। तो अगर शरीर का रस विरस हो गया या अनिष्ट हो गया तो उसको किस प्रकार से पता लगाएंगे, तो इस पे देखना, शरीर पर मक्षिका, युक्का, खटमल, एक्सर इनका आदि का न बैठना। तो ये कह रहा है कि अगर शरीर पर मक्षिका मतलब मक्खियाँ, युक्का, खटमल अगर ये न, नहीं बैठ रही हैं तो इसका मतलब शरीर क्या हो गया है, विरस या अनिष्ट हो गया है।
फिर दूसरा देखते हैं शरीर का रस अत्यंत मधुर होना। तो कैसे अनुमान लगाते हैं कि स्नान उबटन के बाद भी मक्खियां बैठें। तो अपन ने क्या किया, स्नान कर लिया, शरीर पे उबटन लगा लिया, इसके बाद भी अगर शरीर पे मक्खियां बैठ रही तो इसका मतलब है कि उसका शरीर जो है अत्यंत मधुर हो गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो आपने सेकंड चैप्टर में जो अरिष्ट बताए गए हैं उनके बारे में पढ़ लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन नेक्स्ट चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।